हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज हम फिर से बनाने वाले हैं एक और नए डिज़ाइन का door mat. तो देखिए, जिसके लिए फ्रेंड्स मैंने ये दो कलर लिए हैं, ब्लैक और ऑरेंज, और ये मैंने यहाँ पे नौ नंबर सिलाई ली है। हम बहुत ही प्यारा सा door mat बनाने वाले हैं आज, और एक ही फंदे से मैं आपको ये door mat बना करके बताऊंगी, जिसमें हम बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन डालेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाने से पहले प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और कमेंट करके भी बताएं कि आपको ये door mat कैसा लगा। तो फ्रेंड्स देखिए देखिए यहाँ पे हम एक नोट लगाते हुए एक फंदा यहाँ पे बना लेंगे इस तरह से। ये देखिए, एक फंदा बना लेंगे इस तरह से, और उसके बाद देखिए यहाँ पे हम बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे एक फंदा बनाने के बाद हम फंदे बढ़ाएंगे। तो सिलाई के ऊपर से वूल को लपेटते हुए यहाँ पे इस तरह से फंदा बढ़ाएंगे। ये देखिए, तो एक से दो हो गए, और फिर इसी तरीके से इधर से बनाएंगे। ये देखिए तीन हो गए, फिर ऐसे ही इधर से बढ़ाएंगे, यानी कि दोनों तरफ से हमें फंदे ऐसे ही बढ़ाने हैं सिलाई के ऊपर से वूल को लपेटते हुए। ये देखिए, फिर ऐसे ही इधर से बढ़ा लेंगे। ये बहुत ही आसान door mat है और जो देखने में बहुत ही प्यारा लगता है। ये देखिए, तो इसी तरह से फ्रेंड्स हमें इसमें दोनों तरफ से फंदे बढ़ाने हैं। आप अपनी पसंद के कलर भी ले लें, जो भी आपको पसंद हो। आप पुरानी साड़ी और चुन्नी से भी इसे बना सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इसी तरीके से हम यहाँ पे दस फंदे कर लेंगे। तो ये हमारे दो चार छः छः फंदे हो गए हैं। हम यहाँ पे दस फंदे इसी तरीके से बना लेंगे। तो चलिए दोनों तरफ से फंदे बढ़ाते हुए हम यहाँ पे दस फंदे कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने यहाँ पे दस फंदे बना लिए हैं ब्लैक कलर से। ये देखिए, दो चार छः आठ दस, दस फंदे हो गए हमारे ब्लैक कलर के। अब देखिए यहाँ से हम इसमें डिज़ाइन बनाना शुरू करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे इसमें ऑरेंज कलर लगाएंगे। देखिए इस तरीके से पकड़ेंगे और यहाँ से सिलाई के ऊपर से वूल को लपेटते हुए फंदा भी बढ़ाना है। तो देखिए हमने बढ़ा दिया। अब ये वाला धागा है, इसे हम यहाँ पे दूसरे फंदों के साथ दबा देंगे।
ये देखिए, तो इस तरीके से हमें ये यहाँ पे ऑरेंज कलर को लगा लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम दो चार पाँच यानी कि पाँच फंदे हमें इधर बनाने हैं ऑरेंज कलर के। दो चार एक पाँच, पाँच फंदे इधर बनेंगे ऑरेंज कलर के और पाँच फंदे इधर बनेंगे ऑरेंज कलर के। बीच का जो फंदा है इसे बनाएंगे हम यहाँ पे ब्लैक कलर से। ये देखिए, और आगे के फंदे बना लेते हैं येलो कलर से। ये देखिए, तो यहाँ पे हमारे ऑरेंज कलर के पांच पांच फंदे हो गए और बीच में एक फंदा हमारा ये ब्लैक कलर का है। अब देखिए फ्रेंड्स, इधर से भी हम इसी तरह से बना लेंगे सिलाई के ऊपर से वूल को लपेटते हुए। तो फंदे तो अभी हमें हर सिलाई पे ही बढ़ाने हैं, उल्टी सिलाई पे कोई फंदा नहीं बढ़ाना है, सिर्फ सीधी सिलाई पे ही फंदे बढ़ाने हैं। तो वूल को पीछे कर लेंगे और यहाँ पे ये देखिए ब्लैक कलर का फंदा ब्लैक कलर से बना लेंगे और यहाँ पे देखिए फिर से येलो कलर से बनाएंगे। ये देखिए, तो ये हमने सीधी सिलाई भी बना ली है। अब देखिए फ्रेंड्स, हम इधर से भी इसी तरह से बनाएंगे, सिलाई के ऊपर से वूल को लपेटते हुए फंदा बढ़ा लेंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच, ये हमारे पांच ही फंदे रहेंगे। यहाँ पे जो फंदा बढ़ेगा उसे हम यहाँ पे बीच में ब्लैक कलर से बढ़ाते हुए जाएंगे दोनों तरफ से। ये देखिए, ये ब्लैक कलर का फंदा ये हमारा सेंटर वाला है, इधर हमने बना लिया एक फंदा और इधर भी हम एक फंदा ब्लैक कलर का बना लेंगे। तो हमारे यहाँ पे हो गए तीन फंदे। ये देखिए, अब देखिए फ्रेंड्स, सीधी सिलाई में हमें कुछ नहीं करना है, जो फंदा जैसा है वैसा ही बनाना है। सिर्फ हमें हर सिलाई पे फंदों का बढ़ाने का ध्यान रखना है, सिर्फ फंदे बढ़ाने हैं, इसी बात का हमें ध्यान रखना है दोनों तरफ से। अब देखिए यहाँ पे वूल को पीछे करते हैं और ब्लैक कलर को आगे लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने फिर से बना, बना ली है ये सीधी सिलाई। अब यहाँ पे फिर से हम वूल को आगे करेंगे और ब्लैक कलर को ये देखिए तो ये हमने यहाँ पे बना ली है सीधी सिलाई। अब देखिए फिर से आगे हम उल्टी सिलाई पे तो यहाँ पे फिर से हम इसी तरह से फंदा बढ़ा लेंगे। ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये देखिए दो, चार, एक, पाँच। पाँच फंदे हमें यहाँ पे रहने देने हैं ये ऑरेंज कलर के, और जो ये हमारा बढ़ाया हुआ फंदा है जो हम इधर बढ़ाते हैं तो यहाँ पे हम उसे ब्लैक कलर का बना देंगे। ये देखिए तो दोनों तरफ से एक एक फंदा हमें ब्लैक कलर का बनाते हुए जाना है। ये देखिए तो दोनों तरफ से एक एक फंदा बना लिया ब्लैक कलर से। अब yellow colour sorry yellow colour से बना लेते हैं। ये देखिए तो देखिए फ्रेंड्स इसी तरह से हम दोनों तरफ से फंदा बढ़ाते हुए जाएंगे तो बीच में हम यहाँ पे ग्यारह फंदे ही कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैं बना लेती हूँ इसी तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स ये हमारे यहाँ पे ब्लैक कलर में ग्यारह फंदे हो गए हैं और इधर हमारे देखिए पाँच पाँच फंदे हैं। अब देखिए हम क्या करेंगे, फिर से इसी तरह से बनाएंगे जिस तरीके से यहाँ से हमने बनाया था। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम अब सारे फंदों को हम यहाँ पे ये ऑरेंज कलर से ही बना लेंगे फंदे बढ़ाते हुए। ये देखिए इस तरह से दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये ब्लैक कलर के पांच फंदे और हम यहाँ पे बनाएंगे ऑरेंज कलर से। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो ये हमने पांच फंदे बना लिए हैं यहाँ पे ब्लैक कलर के ऑरेंज कलर से। अब यहाँ पे एक फंदा हम बनाएंगे ये ब्लैक कलर से। ये देखिए अब इधर हम फिर से बनाएंगे ये पांच फंदे ब्लैक कलर से। एक, दो, तीन, चार, पाँच। और इधर हम देखिए इधर के फंदों को भी बना लेंगे ब्लैक कलर से। ये देखिए तो यहाँ पे देखिए हमने एक फंदा बनाया है ब्लैक कलर से और सारे फंदे बना लिए हमने ये ऑरेंज कलर से। अब देखिए इधर की सिलाई को हम इसी तरीके से बना लेंगे, जो फंदा जैसा है वैसा ही बनाएंगे।
देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए हम इधर की सिलाई बना चुके हैं सीधी तरफ़ की। अब देखिए फिर से हम इसी डिज़ाइन को बनाना शुरू करेंगे। ये देखिए यहाँ पे हम फंदे बढ़ाते हुए इसी तरह से सिलाई को बनाएँगे हर बार दोनों तरफ़ से। और यहाँ पे हम जो फंदा बढ़ेगा उसे हम बीच में ब्लैक कलर से बढ़ाएँगे, यानी कि बनाएँगे। बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरीके से ये हमने पहला और दूसरा डिज़ाइन बनाया है। ये देखिए यहाँ पे हमारा एक फंदा है ब्लैक कलर का, ये दूसरा फंदा हम यहाँ पे बनाएँगे ऑरेंज कलर का ब्लैक कलर से। ये देखिए ये सेंटर वाला फंदा बना लेंगे ब्लैक कलर से और एक फंदा इधर से बना लेंगे। तो यहाँ पे हमारे हो गए दो फंदे। अब आगे के फंदे हम बना लेंगे ऑरेंज कलर से। तो इसी तरह से फ्रेंड्स ये हम बनाने हैं हमें। ये देखिए, और इधर से तो जो फंदा जैसा है वैसा ही बनाना है। फंदे बढ़ाते हुए सिलाई को बनाएँगे पूरा। तो चलिए फ्रेंड्स मैं इसी तरीके से जैसे ये कि ये बनाया है ये वाला डिज़ाइन, ऐसे ही हम यहाँ पे बीच में ग्यारह फंदे बना लेंगे ब्लैक कलर के। तो फंदे तो हमें बढ़ाते हुए ही जाने हैं, सिर्फ ग्यारह फंदे हमें यहाँ पे बी, बीच में करने हैं। तो चलिए हम बना लेते हैं इसी तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे भी हमारे ये ब्लैक कलर के ग्यारह फंदे हो गए हैं, जिस तरीके से यहाँ पे हो गए थे। तो देख इसे फ्रेंड्स हम कितना भी बड़ा बना सकते हैं, इसी तरह से हम डिज़ाइन बनाते हुए जाएँगे जितना भी बड़ा हमें चाहिए। तो यहाँ पे मैं आपको इतना ही बड़ा बना कर के बताऊँगी। तो इसके लिए मैंने देखिए यहाँ पे ये ग्यारह फंदे कर लिए हैं। अब देखिए यहाँ से हम, मैं इतनी ही डिज़ाइन इसमें डाल रही हूँ, आपको बड़ा बनाना है तो आप इसमें और इसी तरीके से डिज़ाइन डालेंगे। उसके बाद ये वाली डिज़ाइन आप यहाँ पे बीच में बनाएँगे, जो मैं आपको ये बना करके बताऊँगी। तो जब हमारा आधा बन जाएगा तब हम ये वाली डिज़ाइन यहाँ पे बीच में डालेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, अभी हम यहाँ पे फंदे बढ़ाते हुए आ रहे थे दोनों तरफ से, तो इस सिलाई से हम फंदे घटाएंगे। तो यहाँ पे देखिए दोनों तरफ से इस तरह से दो का एक करेंगे। इस तरीके से हम फंदे बढ़ाए थे एक एक, अब दोनों तरफ से एक एक फंदा हम घटाएंगे। ये देखिए अब देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे ब्लैक कलर का एक फंदा हम यहाँ पे ऑरेंज कलर से बना लेंगे। ये देखिए एक फंदा हमने बनाया है ब्लैक कलर का ऑरेंज कलर से, और आगे के फंदे हम ये तो दोनों तरफ से हमें एक एक फंदा ही बनाना है ऑरेंज कलर से ब्लैक कलर का। ये देखिए यहाँ पे इस तरफ भी एक फंदा है तो इसे हम बना लेंगे ऑरेंज कलर से। और आगे के फंदे भी बना लेते हैं हम इसी तरह से। ये देखिए, और यहाँ पे हम इधर भी एक फंदा सीधी सिलाई पे घटाएंगे। ये देखिए दो का एक करेंगे इस तरीके से। तो जिस तरीके से हमने हर सिलाई पे एक एक फंदा बढ़ाया था, अब एक एक फंदा हमें हर सिलाई पे घटाना है। और बीच में ब्लैक कलर का एक एक फंदा दोनों तरफ से कम करना है। अब ऑरेंज कलर को पीछे करेंगे, ब्लैक कलर को लेंगे आगे। ये देखिए सीधी सिलाई में कुछ नहीं करना है, जो फंदा जैसा है हमें वैसा ही बना करके तैयार करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने सीधी सिलाई भी बना ली है। ये देखिए अब आ गए हम फिर से उल्टी सिलाई पे। तो यहाँ पे फिर से हम दो का एक करेंगे और एक फंदा घटा देंगे। तो यहाँ पे हमारा एक फंदा फिर से घट गया। अब आगे के फंदों को बना लेंगे इसी तरह से ऑरेंज कलर से। यहाँ पे फिर से हम एक फंदा बनाएंगे ब्लैक कलर का ऑरेंज कलर से। ये देखिए अब आगे के ब्लैक कलर के फंदे हैं उन्हें भी बना लेते हैं ब्लैक कलर से। और इधर से हम एक फंदा ब्लैक कलर का फिर से ऑरेंज कलर से बनाएंगे, यानी कि दोनों तरफ से हमें एक एक फंदा ब्लैक कलर का ऑरेंज कलर से बनाना है हर सिलाई पे।
ये देखिए तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हमें हर सिलाई पे एक एक फंदा यहाँ पे घटाना है और एक एक फंदा ब्लैक कलर का ऑरेंज कलर से बनाना है उल्टी सिलाई पर। और सीधी सिलाई को हम इसी तरह से बनाएँगे जिस तरीके से हम बना रहे हैं, जो फंदा जैसा है वैसा ही। ये देखिए तो चलिए फ्रेंड्स इसी तरीके से यहाँ पे हम बना लेते हैं। दोनों तरफ से एक एक फंदा यहाँ पे कम करते हुए जा रहे हैं और एक एक फंदा हम यहाँ पे घटाते हुए जा रहे हैं। तो यहाँ पे लास्ट में हमारा एक फंदा रह जाएगा ब्लैक कलर का और बाकी के फंदे हमारे ऑरेंज कलर के हो जाएंगे। तो चलिए इतना बना लेती हूँ मैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने यहाँ पे सारे फंदे दोनों तरफ से एक एक करते हुए कम करे हैं। तो ये हमारा इस तरीके का डिज़ाइन यहाँ पे बना है और दोनों तरफ से हम एक एक फंदा कम कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे हम हमारा लास्ट में एक फंदा बचा है, तो हम ये वाला डिज़ाइन यहाँ पे डालेंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना है, देखिए फ्रेंड्स, तो देखिए फंदे तो हम हर सिलाई पे घटाते ही जा रहे हैं। तो दो का एक करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पांच फंदे बनाए यहाँ पे देखिए हमने। और यहाँ पे ये हमें ग्यारह फंदे बनाने हैं ब्लैक कलर से। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। तो ग्यारह फंदे देखिए यहाँ पे ये हमने बना लिए ब्लैक कलर के। तो यहाँ पे देखिए ये पांच फंदे हैं और इधर हमारे ग्यारह फंदे हैं। तो इधर हमारा एक फंदा कम हो जाएगा आपकी सिलाई पे, तो इधर भी हमारे पांच हो जाएंगे। तो बीच में ये हमारे ग्यारह फंदे हैं। अब देखिए यहाँ पे हम बना लेते हैं ये इधर के फंदों को भी ऑरेंज कलर से। ये देखिए अब सीधी सिलाई में तो हमें कुछ नहीं करना है, जो फंदा जैसा है हमें वैसा ही यहाँ पे बनाना है। तो देखिए दो का एक कर देंगे और पूरी सिलाई को हम इसी तरह से बना लेंगे। तो जो फंदा जैसा है वैसा ही हमें बनाना है पूरी सिलाई में। तो चलिए फ्रेंड्स मैं इस सिलाई को यहाँ पे बना लेती हूँ इसी तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, देखिए पांच फंदे इधर हैं हमारे, पांच फंदे ही इधर हैं और ये ग्यारह फंदे हमारे बीच में हैं। अब देखिए यहाँ पे हम हर हर सिलाई पे हमें एक फंदा घटाना है तो यहाँ पे हम एक फंदा घटा देंगे। अब देखिए हम यहाँ पे ब्लैक कलर का एक फंदा बना लेंगे ये ऑरेंज कलर से। ये देखिए इसी तरह से हमें दोनों तरफ से एक एक फंदा ब्लैक कलर का ऑरेंज कलर से बनाना है। ये देखिए तो यहाँ पे देखिए हम फिर से ब्लैक कलर का एक फंदा ऑरेंज कलर से बनाएंगे और आगे के फंदे भी बना लेते हैं। और सीधी सिलाई पे हमें जो फंदा जैसा है वैसा ही बनाना है। तो चलिए फ्रेंड्स मैं बना लेती हूँ सीधी सिलाई को इसी तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हम फिर से आ गए उल्टी सिलाई पे, तो दो का एक करेंगे, आगे के फंदे बना लेंगे और एक फंदा हम यहाँ पे ब्लैक कलर का फिर से ऑरेंज कलर से बनाएंगे और फिर ब्लैक कलर से बना लेंगे फंदे। और इधर से भी एक फंदा ब्लैक कलर का ऑरेंज कलर से बनाएंगे। ये देखिए तो देखिए फ्रेंड्स हमें इसी तरह से इस डिज़ाइन को बनाना है। हर सिलाई पे यहाँ पे हम एक एक फंदा ऑरेंज कलर का बनाते हुए जाएंगे दोनों तरफ से ब्लैक कलर का, और यहाँ पे तो हम एक एक फंदा ही कम कर रहे हैं हर सिलाई पे। तो चलिए मैं बना लेती हूँ इसी तरह से और लास्ट में हमारा एक फंदा यहाँ पे रह जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने ये वाला डिज़ाइन भी यहाँ पे बना लिया है इसी तरह से। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास बचे हैं ये ग्यारह फंदे। ये देखिए पांच फंदे ये हमारे इधर हैं ऑरेंज कलर के और पांच फंदे ये हमारे इधर हैं और एक फंदा हमारे पास ये ब्लैक कलर का है। तो देखिए हम फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे टोटल फंदे दस फंदे हो गए थे, तब हमने ये डिज़ाइन बनाना शुरू किया था। तो अब देखिए हमारे पास इधर ग्यारह फंदे हैं, तो यहाँ पे एक फंदा इधर हम ब्लैक कलर को लगाते हुए कम कर देंगे तो ये हमारे यहाँ पे दस फंदे ही रह जाएंगे। देखिए अब सारे फंदों को हम यहाँ पे बना लेंगे ब्लैक कलर से। लास्ट वाला डिज़ाइन बनाने के लिए हम सारे फंदों को ब्लैक कलर से बना लेंगे। ये देखिए तो सारे फंदे हमने बना लिए। अब हम क्या करेंगे, अब हर सिलाई पे एक एक फंदा हम दोनों तरफ से कम करते हुए जाएंगे। ये देखिए तो इधर भी हमारा इसी तरह का डिज़ाइन बन जाएगा जिस तरीके से ये हमने शुरू में बनाया था। तो यहाँ पे देखिए हर सिलाई पे हमें घटाना है एक फंदा। ये देखिए बहुत ही आसान है, ये देखिए। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह से हम यहाँ पे सारे फंदों को घटा देंगे और एक फंदा हमारा लास्ट में रह जाएगा, उसी पे हम नोट लगाते हुए यहाँ पे नोट लगा देंगे उसी फंदे पे। तो चलिए मैं बना लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा door mat यहाँ पे बनकर कंप्लीट है। या लास्ट में हमारा एक फंदा रह गया तो उसमें हमने नोट लगाते हुए इसे बंद कर दिया। और जो भी धागे हमारे बचे हैं हम उस उसे हम उल्टी तरफ से हमने ये इसमें लगा दिए हैं। तो ये हमारा door mat यहाँ पे बनकर कंप्लीट है। ये देखिए बहुत ही प्यारा लग रहा है। अगर आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट करके भी बताएं कि ये door mat आपको कैसा लगा। तो ये देखिए बहुत ही प्यारा लग रहा है। और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।